Hello everyone, welcome back to our channel Hyper Trade SB. मैं हूं मोहम्मद सोहेल। डाबर इंडिया लिमिटेड पे ऑलरेडी हमारा फ्रेश बाइंग हो चुका है, पर हम लोग जो टारगेट हमारे लेके चल रहे थे 540, हमारे टारगेट अचीव नहीं हुए। क्यों अचीव नहीं हुए? क्योंकि मैं आपको पहले ही बता चुका था, अगर स्टॉक गैप डाउन लेवल यहाँ पे जो दिया उसको ब्रेक नहीं कर पाया तो हम लोग को हमारे टारगेट नहीं मिलेंगे। वही हुआ है। स्टॉक के अंदर two five thirty two, five thirty two तक स्टॉक आगे गया, उसके बाद स्टॉक आगे नहीं गया दोस्तों। अब आज का ही कैंडल देखो, 532 से 517 तक का फॉल है। तो कई अपने सब्सक्राइबर डर रहे हैं, तो मैं आपको सजेस्ट करता हूं कि डरो मत, कुछ नहीं होगा, आपको डाबर इंडिया लिमिटेड प्रॉफिट ही देके जाएगा। और दूसरा, स्टॉक जब तक 504 का लेवल ब्रेक नहीं करता स्टॉक के अंदर एवरेज मेंटेन नहीं होगा। और दूसरा ये भी याद रखना दोस्तों, आप स्टॉक का मैट्रिक्स सीरीज देखो, मैट्रिक्स सीरीज जब भी स्टार मार्क इंडिकेशन देता है, जब मार्केट में सेलिंग खत्म हो जाती है, उस स्टॉक में सेलिंग खत्म होके बाइंग आने वाली होती है, तभी स्टार मार्क इंडिकेशन देता है, वरना स्टार मार्क इंडिकेशन नहीं देता। जो स्टार मार्क इंडिकेशन यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा है, मैं अपने हिसाब से प्रीवियस ब्रेकआउट पे एंट्री दिया हूँ एंड स्टार मार्क इंडिकेशन यहाँ पे मार्केट सताया, उसके बाद देखो कैसे भागा, समझ के देखो, देखो कैंडल्स देखो कितने बड़े बड़े हैं, तो डरने वाली बात नहीं है। ओवरसोल्ड जोन में stock price upper price depreciate कर रहा है, इसीलिए स्टॉक के अंदर हम लोगों को सेलिंग देखने को मिल रहा है, उससे ज्यादा स्टॉक के अंदर कुछ भी नहीं होगा। और दूसरा, स्टॉक मैक्सिमम से मैक्सिमम अगर रिट्रेस करे तो रिट्रेसमेंट हम लोगों को यहाँ से ही देखने को मिलेगा 519 या 504। आपको मैं क्या सजेस्ट किया, 515 से लेके 500 के अंदर आप कहीं पर भी एंट्री ले सकते हैं। अभी भी वो पोजीशन एक्टिव है, आप पोजीशन पकड़ के चल सकते हैं दोस्तों। तो यही था मेरा अपडेट डाबर इंडिया लिमिटेड पे। अगर आपको स्टॉक पे एनालिसिस समझ में आया तो वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए एंड यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you for watching my video.